Hello all of you, मेरा नाम है गणेश। मैं बाय प्रोफेशन एक टीचर हूँ और मैं इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ। आज इस वीडियो में मैं बस एक जनरल टॉपिक पर अपनी ओपिनियंस या अपनी राय आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ, जो शायद आप में से कुछ लोगों को ठीक लगे, सही लगे या कुछ लोगों को यूज़फुल भी लगे। तो मेरी बस इतनी रिक्वेस्ट है कि आप एक बार वीडियो को ठीक से पूरा देखें। तो आज मैं बात करना चाहता हूँ अबाउट सोशल मीडिया, मतलब यूट्यूब या इंस्टाग्राम या फिर जनरल स्मार्टफोन का यूज़ ही समझ लो। डेटा रिपोर्टल कंपनी के एक सर्वे के अनुसार ये पाया गया कि जनवरी से मार्च 2023 के बीच में इंडिया में active number of mobile connections जो था, यानी कि जो मोबाइल कनेक्शंस चल रहे हैं, उनका नंबर था 110 करोड़। मतलब हमारी पॉपुलेशन के 77% लोगों के पास एक्टिव मोबाइल कनेक्शंस है और वो स्मार्टफोन कनेक्शंस है। उसी सर्वे में ये भी पाया गया कि जनवरी 2023 में इंडिया में 46 करोड़ लोगों ने, 46 करोड़ लोगों ने किसी ना किसी प्रकार का सोशल मीडिया यूज़ किया था। मतलब यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, किसी ना किसी तरह का सोशल मीडिया 46 करोड़ लोगों ने यूज़ किया था। ये होता है हमारी पॉपुलेशन के तकरीबन 30%। अब ये सब बताने का मकसद ये था कि हमारे देश में एक स्टूडेंट या एक हाउसवाइफ या एक जॉब करने वाला पर्सन या एक बिजनेसमैन या फिर कोई रिटायर्ड पर्सन, इन सब में एक कॉमन बात यह है कि इन सब के पास स्मार्टफोन्स है और ये सब दिन में से कुछ ना कुछ वक्त स्मार्टफोन पे यानी कि किसी ना किसी सोशल मीडिया पे स्पेंड करते हैं। मैं आपको स्मार्टफोन यूज़ करने के फ़ायदे डिटेल में नहीं बताना चाहता, वो तो हम सब जानते हैं कि mobile is actually quite helpful. मतलब किसी भी टॉपिक पे कोई भी इंफॉर्मेशन हो, कोई आइडियाज़ हो, वो हमें इजीली अवेलेबल हो जाता है and it is a big source of social communication. ये भी उसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। और ना ही मैं उसके डिसएडवांटेज यानी उसके नुकसान के बारे में बात करना चाहता हूँ, वो भी हम सब थोड़ा बहुत तो जानते ही है कि ज़्यादा मोबाइल अगर यूज़ करें तो उसका एक एडिक्शन लग जाता है और हम चीज़ों पे फोकस नहीं कर पाते। और किसी भी स्मार्टफोन में यानी कि सोशल मीडिया पर या फिर किसी वेबसाइट पर समझ लो, जितनी पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन मिलती है उतनी ही नेगेटिविटी भी मिलती है। तो ये सब मैं डिटेल में नहीं डिस्कस करना चाहता, ये सब आप लोग जानते हैं मेरे ख्याल से। मैं आज बात करना चाहता हूँ अबाउट सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस। अब इन्फ्लुएंस इस वर्ड का सिंपल मीनिंग ये होता है कि किसी भी चीज़ का या किसी पर्सन का हमारे सोचने पर या फिर हमारी डिसीजन मेकिंग पर या फिर हमारे पूरे नेचर पर होने वाला असर, ये होता है इन्फ्लुएंस। सोचिए जब हम दिन में आधा घंटा या एक घंटा यूट्यूब या इंस्टाग्राम पर वीडियोस देखते हैं, रील्स देखते हैं, तो फिर उनका हमारे सोचने पर या हमारी लाइकिंग्स और डिसलाइकिंग्स पर क्या असर पड़ता है, ये होता है इन्फ्लुएंस।
सोचिए आज के ज़माने में ऐसी कितनी सारी खूबसूरत हिल स्टेशन या पहाड़ियों जैसी जगह है, या फिर खूबसूरत कपड़े हैं, या फिर बाइक्स है, कार्स है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमने सिर्फ किसी वीडियोस में या इंस्टाग्राम रील्स में देखी है, लेकिन वो हमें देखते ही इतनी पसंद आई कि हमें लगा यार इस जगह पे जाना चाहिए, या फिर ऐसे कपड़े पहनने चाहिए, या फिर ऐसी बाइक या कार या चीज़ें खरीदनी चाहिए। तो ये होता है इन्फ्लुएंस। मतलब हमारे सोचने पर, हमारी पसंद या नापसंद पर, या फिर हमारे डिसीजंस पर सोशल मीडिया के थ्रू जो असर होता है, इसे कहते हैं Social Media Influence. अब देखिए, जब हम youtube या इंस्टाग्राम पे वीडियोस देखते हैं तो उनमें से ज़्यादातर यानी कि 80 टू 90% वीडियोस में उस वीडियो के एंकर द्वारा बीच में एक शॉर्ट टाइम के लिए एक किसी चीज़ का, मतलब कोई ब्यूटी क्रीम या फिर कोई ऐप या फिर कोई अदर प्रोडक्ट, उसका एक प्रमोशन किया जाता है और वो चीज़ रेकमेंड की जाती है। अब यहाँ पे रोल आता है इन्फ्लुएंसर का। इन्फ्लुएंसर मतलब कोई ऐसे पर्सन या चैनल जिनके सोशल मीडिया पर अच्छे खासे फॉलोअर्स होते हैं, यानी कि उनके लाखों में या फिर मिलियंस में फॉलोवर या सब्सक्राइबर होते हैं। और उन्हें इन्फ्लुएंसर इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो अपनी वीडियोज़ से हमारे ओपिनियंस को या हमारी सोच को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। मतलब जिस सोशल मीडिया का पहले सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देना या आपको नॉलेज देना या आपको एंटरटेन करना या थोड़े कुछ लोगों से वाकिफ़ कराना, ये पर्पस था। अब उसी सोशल मीडिया से कुछ लोग यानी कि इन्फ्लुएंसर्स ये डिसाइड कर सकते हैं कि आप कहाँ जाएंगे, क्या पहनेंगे, क्या चॉइसेस होगी आपकी, ये सब चीज़ों को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। तो अब तक आपको ये तो समझ में आ ही गया होगा कि इन्फ्लुएंसर का मतलब होता है ब्रांड एम्बेसडर। मतलब किसी भी ब्रांड के जो ओनर्स हैं वो इन्फ्लुएंसर्स को अप्रोच करके उन्हें पैसे देके उनके ब्रांड्स का प्रमोशन करा सकते हैं। चलो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन सोचो अगर फ्यूचर में इन इन्फ्लुएंसर्स का हमें इन्फॉर्मेशन देना या हमें एंटरटेन करना ये एक सेकेंडरी पर्पस हो जाए और इनका मेन गोल ये हो जाए कि अपने मकसद या अपने फ़ायदे के लिए हमें इन्फ्लुएंस करना, हमारी सोच या हमारे डिसीजंस पर असर करना, और वो भी उनके फ़ायदे के लिए, तब क्या हो सकता है? सोचिए अगर इन इन्फ्लुएंसर्स का सीधा असर हमारे देश की बड़ी चीज़ों पर, यानी कि हमारा एजुकेशन, हमारा हेल्थ केयर या फिर हमारे इलेक्शंस, इन चीज़ों पर अगर उनका असर होने लगा तो फिर देश में क्या हो सकता है? अगर फ्यूचर में वाकई में ऐसा होने लगा तो फिर हम जो मैक्सिमम मिडिल क्लास लोग हैं वो वाकई में सिर्फ फॉलोअर्स बन के रह जाएंगे। मतलब in the most practical and true sense हम बस फॉलोअर्स होंगे। मतलब देश के बड़े-बड़े फैसले कुछ लोगों द्वारा लिए जाएंगे और हमें बस उसे फॉलो करना होगा।
ये इमेजिन करना भी बहुत डरावना लगता है ना, लेकिन अगर चीज़ें ऐसे ही चलती रही तो it is quite possible in future. तो अगर हम ये सोचें कि फिर इसे अवॉइड करने के लिए क्या किया जा सकता है, तो फिर देखिए मैं एक बहुत ही छोटी और सिंपल चीज़ आपसे शेयर करना चाहता हूँ। सपोज youtube या इंस्टाग्राम पर आने वाले कोई पर्टिकुलर वीडियो होगा किसी जगह का या किसी चीज़ का, और सपोज उसे देखने वाले सपोज एक हज़ार लोग हैं। अब उन एक हज़ार लोगों का बैकग्राउंड, उनकी रियलिटी, उनके नेचर्स बहुत अलग होते हैं। तो फिर इस सेम वीडियो का सब पर सेम असर कैसे हो सकता है? जिन लोगों को वो चीज़ पॉसिबल है उन पर वो पॉजिटिव असर करेगी, पर जिनके लिए वो पॉसिबल नहीं है उन पर उसका नेगेटिव असर होगा। मतलब वो अपनी रियलिटी से और भी दूर चले जाएँगे। तो मेरी आप सबसे बस यही रिक्वेस्ट है कि हम सबको हमारे दिन का, पूरे दिन का कम से कम 80% टाइम जो है वो हमारी रियल लाइफ में स्पेंड करना चाहिए। मतलब जो हमारे सामने है, जैसे कि हमारे फ्रेंड्स, हमारा कॉलेज, एजुकेशन, हमारा काम या फिर हमारी फैमिली, इनके साथ हमें ज़्यादा वक्त बिताना चाहिए, ना कि सोशल मीडिया पर। सोशल मीडिया थोड़ी देर के लिए ठीक है, कोई नॉलेज, कोई इन्फॉर्मेशन या लोगों से कनेक्ट होने के लिए, लेकिन उसे हम पर या हमारी बेसिक चीज़ों पर इन्फ्लुएंस करने का हक देना ये सही नहीं है। I hope कि मेरे इस वीडियो से आपको कुछ सही या अच्छा नॉलेज मिला होगा। Thank you for watching. जय हिंद।